हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो त्रिकोणमिति के एग्जाम में सवाल पूछा जाता है कि निम्नलिखित sarvsamika सिद्ध कीजिए। ओके, बोर्ड एग्जाम में आपसे सवाल पूछा जाता है, एक पाँच नंबर या छः नंबर का पूछ लिया जाता है। ओके, और हर साल आता है, और जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा ये भी कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। ओके, तो इसकी काफ़ी उम्मीद है कि बन सकती है कि एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो इस क्वेश्चन को मैं आपको काफ़ी सिंपल तरीके से बताऊंगा। यदि आप इस क्वेश्चन को देख लेते हो तो इसके तहत आप इसके जो क्वेश्चन होते हैं वो आप आसानी से बना पाओगे। ओके, आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखिए हमें इसको सिद्ध करना है इसके बराबर, तो हम सबसे पहले यहाँ पर ले लेंगे एल एच एस, इसको बोलते हैं एल एच एस, इसको बोलते हैं आर एच एस। ठीक है, हिंदी में कहना चाहें इसको बोलते हैं बायां पक्ष, इसको दायां पक्ष। ठीक है, तो हम एल एच एस ले लेंगे जो दिया है, क्या दिया है, one plus cos theta upon one minus cos theta. अभी हमें सिर्फ जो दिया था वो मैंने लिख लिया, अभी मैंने कुछ नहीं किया यहाँ पर। ठीक है, अब हम इसका क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर एक इस अंडर रूट को थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे और यहाँ पर हम क्या कर देंगे, इसका परिमेयकरण कर देंगे। जब भी नीचे संख्या ऊपर, मतलब ऊपर प्लस का है नीचे माइनस का है, तो उसका आप परिमेयकरण कर लीजिएगा। ठीक है, इसका जब परिमेयकरण करेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा, नीचे माइनस है तो प्लस हो जाएगा। ठीक है, नौवीं क्लास का टॉपिक है परिमेयकरण करना, I hope कि आपको आता होगा, नहीं आता तो मैंने भी वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हो। ठीक है, इसका हमने परिमेयकरण कर दिया, अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे। देखिए सबसे पहले हम अंडर रूट लगाएंगे, ऊपर ऊपर की संख्या का गुणा करेंगे, नीचे नीचे का गुणा करेंगे। तो ऊपर देखिए संख्या क्या लिखी है, one plus cos theta, one plus cos theta, मतलब एक ही संख्या दो बार लिखी है, उसका गुणा करना है। तो उसको हम ऐसा लिख सकते हैं वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, सही है ना। देखो एक संख्या दो बार लिखी थी, उसको हमने होल स्क्वायर के रूप में लिख दिया। और नीचे ध्यान से देखिए ज़रा, ये आपका बना है A minus B A plus B, तो इसको हम लिख सकते हैं वन का square minus cos square theta, मतलब A square minus B square. Okay, हमारी sarvsamika होती है क्लास एट या सिक्स का टॉपिक है जी, sarvsamika A square minus B square बराबर होता है A plus B A minus B, मैंने वही खोल दिया यहाँ पर। ओके, अब देखिए यहाँ पर स्क्वायर लगा है और यहाँ पर वर्गमूल लगा है, तो हम इस स्क्वायर से इस वर्गमूल को हटा सकते हैं। ठीक है ना, वन प्लस कॉस थीटा, लेकिन नीचे वाला नहीं हटेगा, नीचे वाला हम लगा देंगे, नीचे लगा देंगे तो देखिए वन का स्क्वायर करेंगे वन आएगा माइनस, इसको हम ऐसे ही लिख देंगे कॉस स्क्वायर थीटा। अब मैं आपको यहाँ पर एक फार्मूला बताना चाहता हूँ। आपने एक sarvsamika पढ़ी होगी, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, होता है। लेकिन लेकिन यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, one minus cos square theta लिखा है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से ऐसा लिख सकते हैं क्या इसको हम साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta. देखिए यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा लिखा था, मैंने यहाँ पर लिख दिया। यहाँ पर जो कॉस स्क्वायर थीटा था उसको हमने पक्षांतर कर दिया तो माइनस का हो गया। तो हम साइन स्क्वायर थीटा बराबर रख सकते हैं one minus cos square theta, यानी कि one minus cos square theta जो लिखा है one minus cos square theta, इसके बराबर लिख सकते हैं हम साइन स्क्वायर थीटा के बराबर लिख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऊपर लिखा है वन प्लस कॉस थीटा और नीचे देखिए क्या हो जाएगा अंडर रूट, इसको लिख सकते हैं हम कितना, जी मैंने आपको बताया sine square theta, sine square theta. Okay, अगले स्टेप में देखिए क्या हो जाएगा, ऊपर जो लिखा वही लिख दीजिए वन प्लस कॉस थीटा, और नीचे देखिए दोस्तों इस साइन जो स्क्वायर लगा है इससे इस वर्गमूल को काट दीजिए, काट दिया हमने इस वर्गमूल को, क्या बचेगा नीचे, साइन थीटा बचेगा। ओके, अब इस साइन थीटा का इसमें भाग कर दीजिए, इस साइन थीटा का इस कॉस थीटा में भाग कर दीजिए, मतलब अलग अलग डिवाइड कर दीजिए। तो one upon sine theta plus cos theta बटे साइन थीटा। मैंने कुछ नहीं किया, जो साइन थीटा नीचे लिखा था उसका हमने अलग अलग भाग कर दिया। ओके, अब मैंने आपको एक फार्मूला का वीडियो बताया था, यदि आपने उस वीडियो को देखा होगा तो आपको फार्मूला में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। ओके, अब मैंने आपको बताया था इस किसका, एक इसका फार्मूला होता है one upon sine theta cosec theta का, जिसने पढ़ा होगा मेरा वीडियो उसको अच्छे से आता होगा कॉसेक थीटा। और इसके एक इसका फार्मूला होता है कॉट थीटा का फार्मूला, यही तो हमें सिद्ध करना था, तो यहाँ पर लिख दीजिए आर एच एस। ओके, तो इतना करना होता है आपको, पाँच से छः नंबर आपके एग्जाम में मिल जाते हैं। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी, और यदि आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। ठीक है, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा आपके लिए।